हेलो एवरीवन, मैं आज आपको एक भिखारी की कहानी सुनाने जा रही हूँ। इस कहानी को सुनकर आपको ऐसा लगेगा ये मेरी अपनी ही कहानी है, क्योंकि हमारी भी स्थिति वैसी ही है। हमें संसारिक संबंधों में हर जगह एक भिक्षा पात्र हमारे हाथ में रखा ही रहता है। हमारी हर रिश्ते में कोई ना कोई मांग होती है। आइए सुनते हैं इस भिखारी की कहानी। एक गाँव में ऐसा हुआ कि एक भिखारी मर गया। तीस साल तक एक ही जगह बैठकर पड़ा था। तो पड़ोस के लोगों ने सोचा, इसके सब चिथड़े जला देते हैं, इसके बर्तन फेंक देते हैं, कुछ भी तो खास नहीं है। किसी को ख्याल आया कि ये तीस साल से इस, ये भिखारी इस ज़मीन को गंदा करता रहा, थोड़ी सी यहाँ की ज़मीन भी उखाड़ कर नई ज़मीन लगा दें, तभी यह शुद्ध होगी। लोग मानते थे कि यह ज़मीन भी बुरी तरह से अशुद्ध हो गई। लोगों ने ज़मीन थोड़ी सी खोदी, चकित रह गए। उस ज़मीन में तो एक बहुत ही बड़ा बक्सा था, वहाँ बड़ा खजाना दबा था। फिर सारा गाँव सोच सोच के हंसने लगा, हद हो गई, यह भिखारी भीख माँगता रहा। फिर रहा था, जिस ज़मीन पर यहाँ बैठा था वहाँ इतना खजाना था, खजाना इतना था कि वह सम्राट हो जाता। भिखारी पर गाँव भर के सभी लोग उस पर हंसे, लेकिन एक फ़कीर उसी गाँव में रहता था, वह पूरे गाँव वालों पर हंसा। तब वह बोला कि तुम उस भिखारी की बात कर रहे हो, हालत तो तुम्हारी भी वैसी ही है, तुम भी जहाँ बैठे हो वहाँ खजाना गड़ा है, तुम सब सम्राट हो। कोई उसकी बात समझा हो या नहीं समझा हो, ऐसा दिखाई नहीं पड़ रहा था। लोगों ने कहा, एक और पागल आ गया। संयोग की बात थी, मगर वह फ़कीर उस सभी के भीतर की तरफ का इशारा कर रहा था। सभी फ़कीर के इशारे हमारे अपनी तरफ पर ही होते हैं, क्योंकि जब तक हमने अपने अंदर के खजाने को नहीं जाना, तब तक हम कंकड़ पत्थर को पकड़े ही रहते हैं। और क्या है, परम आराध्य हमारे भीतर ही बैठा है, लेकिन उसकी कोई खोज नहीं, क्योंकि कंकड़ पत्थरों से फुर्सत मिले तब ना। इस प्रकार है हमारी सबकी स्थिति। हमारी भी दशा उसी भिखारी की तरह ही है।